सब्सक्राइब कीजे भूवी भाटिया चैनल और साथी दबाईए बेल आइगन ताकि आप रहें अबडेटिट हमारी आने वाली सभी लेटिस्ट वीडियोज और नोटिफिकेशन से हाई आपके लिए जो मैं वीडियो लेकर आई हूँ वो है इंडियन ब्राइडल मेकप लूक आप कैसे क्रियेट कर सकते हो इसटे बस चैनल यह मेरी वर्क्शोप थी डैली में तो मैं अपनी वर्क्शोप को देने गई थी तो यह मैंने ब्राइडल मोडल रेरी की थी आप आज की यह मेरी वीडियो आपको पसंद आया और आप भी मेरी क्लास लेना चाहते हैं यह आप अपना ब्राइडल मुझसे कराना चाहते हैं तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपना पॉन्टेक नंबर दे दूँगी तो प्लीज एथी आपको हैस्टार यह अपना ब्राइडल की तो प्लीज कॉंटेक्ट मी और मैं आपको स्ट्राइब बाता थी किस तरीके से मैंने यह वर्क्शोप में इंडियन ब्राइडल मेकप रुक्रेट किया था तो जैसे कि आप देख से कर जो मैंने ब्रोपेंसी ली है आई गोपो सैट करने के लिए जो KST होता है और एक स्पोंग की साहता से मैंने इस पच्छा से ब्लेंड कर लिया है और उसके बाद मैंने मोर्फी जैक्रीन की पैलिट लिया है उसमें से मैंने लिया है पीच शेड और उससे मैं ब्लेंडिंग करूंगी और आप भी मेरी क्लासिस लेना चाहते है और मेकप आप सीखना चाहते हैं, advanced hair style सीखना चाहते हैं, तो please contact करें और आपको bridal makeup भी create करना है, कराना है, आप booking चाहते हैं, तो please मैं डिस्परफ्रन बोक्स में डाल गूगी, तो आप बता सकते हो मुझे, और आप देख सकते हो, उसके बाद में मैंने ये pro concealer का ही, ये, आप देख सकते हो कि मैंने cut crease की है इनकी, लेकिन मैंने full cut crease नहीं किया, उसके बाद में मैं ये peach shade, क्योंके लहेंगे कि जो color है, उसमें peach shade है, उसके बाद में लास्ट में आउटर corner के पास में थोड़ा सा red color दिया है, और उसके बाद में मैंने दिया है black, next उसके बाद मैंने makeup regulation का लगाया, highlighter highlighter, brow के पास में, इसके बाद मैंने glitter यूज किया है, मैक का, then आप देख सकते हो कि आई का look इतना stunning आया है, and inner corner में मैंने makeup regulation का ही highlighter यूज किया है, इसके बाद मैंने MAC का लिया है, liner, gel liner, जैसे कि आप देख से इस तरीके से मैंने liner लगाया है, and उसके बाद मैं आप देख सकते हो कि मैं inner corner पर भी लगाऊंगी, और मैं waterline के आसपास मैंने लगाया है, and उसके बाद मैं blue color का जो eyeshadow है, वो मैंने आसपास की, जो lower lashes के वहाँ पर मैंने apply किया है, then उसके बाद मैंने clinger से पूरे face quality से clean किया है, and उसके बाद मैंने eye roller लिया है, जो कि तजबा का है, ताकि आपकी eye को relax, मिली जितना भी product आप तका आपकी थोड़ा eye problem करते है, उसके बाद मैं मैंने moisturizer लिया है, aroma का, और साथ मैंने primer लिया था, जो कि मैंने stick विर्की का लिया, और आप देख सकते है मैंने color correction का use भी किया था, color correction मैंने लिया है, mac का ही, and उसके बाद में मैंने look for shali का facial oil, and मैंने pack का लिया था, foundation, and उसके बाद में मैंने लिया था, mac का ही concealer, और साथ में मैं अच्छे से सब को blend करती जानी, क्योंकि मेरे पास इतना time नहीं था, dear मैंने बहुत की shortcut में shoot किया है, and और उसके बाद में आप देख से कर लिया, उसको अच्छे से मैं ब्लेंड कर लूँगी, and मैं compact use किया है, यहाँ पर मैंने banana powder, जो कि मैंने beauty is ilerica, asgy का लिया है, and vivid का मैंने यहाँ पर blusher लिया है, and आप देख सकते हो, जो कि मैंने highlighter मैंने glam 21 का लिया है, जैसे कि आप देख सकते हो और उसके बाद में मैंने makeup setting spray लगाया है और eyelashes में आपको दिखाँगी थोड़ा देर में इसके बाद में लिप्स्चिक ली है यह मैंने सीक्रेट हो विक्टोरिया सीक्रेट की लिप्स्टिक ली है जो कि मुझे बहुत पसंद है इनका बिल्कुल भी क्रैकी नहीं होती है उससे पहले आप लिप्स्टिक लगाने से पहले सिरम का यूज जरूर करें और उसके बाद मैं इनकी आई को फिनिशिंग दूंगी देसे कि आप देख सकते हो मैंने ये लगाया है इंस्टेंट का मशकारा और उसके बाद मैंने फेक आई लैसिस लगाई है नैकड की ही और फाइनली आप देख सकते हो कि मैंने किस तरीके का लुक क्रियेट किया है I hope आज का ये मेरा make-up वीडियो आपको पसंद आए तो please आप like and share and subscribe कीजे भूमी भाटे चैनल को Thank you so much